दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं आज है गणतंत्र दिवस, तो चलिए आज हम बनाते हैं एक स्पेशल रेसिपी tirangachatni with vegetable pulao. मैं आपके साथ कुछ ट्रिक्स भी शेयर करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं chef Nitesh and welcome to my YouTube channel Horizon's recipe. और पूरी रेसिपी देखने के लिए हमारे YouTube channel पे बने रहे, बिना स्किप किए पूरी रेसिपी देखिए, जिससे कि आप भी हमारी तरह बेहतरीन pulao विथ tirangachatni बना सके। और अगर आपने मेरा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी स्क्रीन पे एक लाल बटन आ रहा होगा सब्सक्राइब, उस पर क्लिक कर लीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है, उस पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो चलिए दोस्तों, अब वेजिटेबल स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे थोड़े से मटर, 2 Green Chili जिसको हमने लंबाई में काट लिया है, एक बड़ा प्याज स्लाइस काट लिया है, एक गाजर जिसको हमने क्यूब्स में काट लिया है, आधी शिमला मिर्च जिसको हमने डायमंड शेप में काट दिया है। और हमने आधा किलो basmati rice लिया था, इसको हमने 2 बारी वॉश करके उसके बाद आधे घंटे के लिए सोक कर दिया था। तो चलिए दोस्तों, अब हम कढ़ाई चढ़ा लेते हैं। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, तो अब डाल लेते हैं इसमें 2 चम्मच वेजिटेबल ऑयल। इसमें अब हम डाल लेते हैं खड़े मसाले। खड़े मसालों में हमने लिया है एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच जीरा, छोटा टुकड़ा दालचीनी, एक बड़ी इलायची, 6 काली मिर्च और 2 लौंग। चलिए अब इसको हल्का सा हम भून लेंगे। चलिए दोस्तों, अब इसमें प्याज डाल देते हैं। दोस्तों, प्याज हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ इसको कुक करना है, क्योंकि बिरयानी बनाते वक्त प्याज ब्राउन किया जाता है, फ्राई किया जाता है, लेकिन हम pulao बना रहे हैं तो हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए दोस्तों, प्याज हमारा भुन चुका है। तो चलिए अब हम अपनी हार्ड वेजिटेबल जो कि है गाजर, उसको कुक कर लेते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप अपने pulao में आलू डाल रहे हैं तो आप आलू भी इसी समय डाल सकते हैं। चलिए अब इसमें डाल लेते हैं 1 चम्मच नमक। ये देखिए दोस्तों, गाजर भी सॉफ्ट हो चुके हैं और ये देखिए गाजर अभी भी लाल है, रंग नहीं बदला है। तो चलिए अब इसमें हम पानी डाल देते हैं। और हाँ दोस्तों, मैंने 2 ग्लास भर के पानी डाला है, क्योंकि मैंने basmati rice आधा किलो लिया है। आधा किलो में 2 ग्लास पानी भर के। तो चलिए अब इसमें basmati rice डाल देते हैं। और हाँ दोस्तों, सबसे ज़रूरी चीज़, हम चावल को लेडल से मिक्स नहीं करेंगे, हम ऐसे हिला करके मिक्स करेंगे, जिससे कि सारा चावल पानी के अंदर हो जाए और इससे हमारा चावल टूटेगा भी नहीं। दोस्तों, अभी हमने गैस को हाई फ्लेम में रखा है। तो चलिए अब हम इसमें मिला देते हैं मटर।
क्योंकि ये सॉफ्ट वेजिटेबल है इसलिए हम इसको एंड में डाल रहे हैं। और हम इसमें शिमला मिर्च भी डालेंगे क्योंकि ये भी जल्दी से पक जाती है। और हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च जो हमने स्प्लिट काट ली थी। तो चलिए अब हम इसका फ्लेम भी कम कर देते हैं, इसको लो फ्लेम में कर लेंगे जिससे अच्छे से कुक हो जाए। और अब हम इसमें कवर लगा देंगे और इसको 5 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो चलिए अब 5 मिनट हो गए, हटा के देखे कवर। वाह जी वाह, देख रहे हैं दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है हमारा pulao. ये देखिए एक एक दाना जो है खिल के आया है और बिल्कुल भी नहीं टूटा। आप देख सकते हैं बिल्कुल चावल नहीं टूटा है और बहुत ही बढ़िया बना है। दोस्तों सर्विंग के टाइम हम इसका लेडल तिरछा यूज़ करेंगे जिससे कि हमारा चावल टूटे ना। चलिए दोस्तों अब बनाते हैं हम tirangachatni. हमने लिया है 2 टमाटर, थोड़ा सा अदरक और 7 से 8 लहसुन की कलियाँ, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच Aamchur Powder. दोस्तों इसमें हम हरी मिर्च और धनिया यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि चटनी का कलर हमें लाल रखना है, तो इसीलिए हमने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करी है, हरी मिर्च यूज़ नहीं करी है। तो चलिए अब इसको पीस देते हैं हम। और हाँ, स्वाद अनुसार नमक तो हम भूल ही गए थे। ये देखिए दोस्तों हो गई हमारी लाल चटनी तैयार। तो चलिए अब हरी चटनी बनाई जाए। तो चलिए अब हरी चटनी बनाई जाए। हरी चटनी बनाने के लिए हमने लिया है एक बाउल में धनिया और पुदीना मिक्स, 2 हरी मिर्च जिसको हमने हाथों से बारीक तोड़ लिया है, 7 से 8 हमने लहसुन की कलियां और थोड़ा सा अदरक ले लिया है और आधा चम्मच हमने ले लिया है Aamchur Powder. तो चलिए अब इसे पीस लेते हैं हम। चलिए अब मिला जाए आधा चम्मच नमक और चलिए अब इसको पीस देते हैं। ये लीजिए दोस्तों हो गई हमारी हरी चटनी भी रेडी। चलिए अब बनाते हैं तीसरी चटनी, buraniraita. दोस्तों इसके लिए हमें लगेगा थोड़ा सा गाढ़ा दही, आधा चम्मच Ginger (अदरक) Garlic पेस्ट, 1/4 चम्मच जीरा पाउडर और 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर। दोस्तों buraniraita को मैं चटनी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हम इसको थोड़ा सा थिक रखने वाले हैं जिससे कि ये हमारे चावलों में अच्छे से बैठ पाए। तो चलिए इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। चलिए अब हम एक विस्कर से इसको अच्छे से फेंट लेंगे। चलिए अब डाल लेते हैं 1/4 टीस्पून नमक। अच्छे से इसको अब मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों है ना एकदम थिक, लग रहा है ना एकदम मेयोनेज़ या फिर चटनी जैसा। ये देखिए दोस्तों अच्छे से मिक्स हो चुका है। इस टाइम में मैंने थोड़ा सा निकाल लिया था दोस्तों, जिसको मैं डेकोरेशन की तरह यूज़ कर पाऊँ tiranga बनाने के लिए। और बाकी के बुराने रायते में मैंने आधा कप पानी डाल दिया था जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी लाइट हो जाए।
दोस्तों बुरानी रायते में रेड चिली पाउडर भी डलता है, लेकिन मैं उसे यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं एज ए इसको वाइट कलर यूज़ करूँगा तिरंगे के लिए। लेकिन अगर आप घर में बना रहे हैं तो आप इसमें रेड चिली पाउडर भी ज़रूर यूज़ करिएगा। और ये देखिए दोस्तों, ये हो गया हमारा buraniraita रेडी। तो चलिए अब सर्विंग की जाए। ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना एकदम ज़बरदस्त pulao. देखिए एक एक दाना खिल के आया है और बिल्कुल भी हमारा rice नहीं टूटा है। तो दोस्तों ये ट्रिक ज़रूर अपनाइएगा, rice को कभी भी लैडल से मत चलाइएगा, हमेशा इसको टॉस करिएगा जिससे कि चावल कभी ना टूटे। दोस्तों अगर आप बाउल में लगाना चाहते हैं tiranga, तो चलिए एक बार बाउल में भी tiranga लगा करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, सबसे पहली लेयर ऑरेंज कलर, बोले तो हमारी tomato chutney. Last layer green colour, mint and coriander chutney, and the middle layer buraniraita white colour. और ये देखिए हो गया हमारा tiranga रेडी, tirangachatni. तो दोस्तों जल्दी से जाइए और कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए कि आपको ये हमारी क्रिएटिविटी कैसी लगी, ये स्पेशल tiranga रायता विथ pulao कैसा लगा। और हमारे चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करिए जिससे कि हम यूं ही आप तक बेहतरीन रेसिपीज़ पहुंचाते रहे। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और रेसिपी को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।